नमस्कार साधकों, एक बार पुनः एक बार और नई चर्चा में आप लोगों के समक्ष उपस्थित हैं। कई ऐसे साधक जो बार बार कमेंट के माध्यम से या फोन करके पूछते हैं कि गुरुजी हमको कौन सा नाम मंत्र जपना चाहिए, किसका नाम लें, कौन सा नाम सबसे अच्छा है। तो देखिए, सारे नाम ठीक है, लेकिन कुछ लोग खास करके भगवान शिव के बारे में पूछते हैं कि हमें ओम नमः शिवाय का मंत्र का जाप करना चाहिए। देखो भाई, ये मंत्र है ना कि नाम जप। ओम जहां पर प्रणव लग गया उसके लिए कोई विशेष ही व्यवस्था चाहिए। आप कहीं भी बैठ करके, चलते फिरते, जूता पहन करके ओम नमः शिवाय में प्रणव मंत्र का जाप, प्रणव जिसमें लग गया यानी कि ओम जिसमें लग गया, उसका अगर जप करना है तो आपको शुद्ध सात्विक स्थान का ध्यान देना पड़ेगा। आप भोजन करके लहसुन प्याज खा करके इसका नाम का जप नहीं कर सकते। इसके लिए एक विशेष नियम है, जिस भी मंत्र में ओम लग गया वो प्रणव बन जाता है और प्रणव बहुत शुद्धता से जाप किया जा सकता है और करना चाहिए। तो अगर कोई शिव भक्त है, भगवान शंकर का परम उपासक है, तो वो कौन कौन से नाम मंत्र जप सकता है? तो शिव, आप ओम नहीं लगाना, केवल शिव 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 जप। तो शिव भोले बाबा का बेहद शक्तिशाली नाम माना जाता है। इस नाम के जप करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। यदि कोई मनुष्य मोक्ष की प्राप्ति चाहता है तो नियमित भगवान शंकर के शिव रूपी नाम, जो उसका अर्थ कल्याणकारी होता है, इसका नाम का जाप कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा, अगर आप भगवान शिव के परम उपासक हो तो आप बाबा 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 करके जा। गांव में पहले भगवान शंकर को हम लोग बचपन में बाबा ही कह के संबोधित करते थे। यदि कोई व्यक्ति चाहता है कि उसके ऊपर जो भी समस्या है वो टल जाए, नियमित रूप से भगवान शिव के बाबा का नाम जप करे। इस नाम की बड़ी शक्ति है। अगर आपका जाप होता रहता आपको विपदाओं से निवारण मिल जाएगा, विपदाओं से आपका कष्ट दूर हो जाएगा। इसके बाद तीसरा नंबर आता है, भगवान का एक नाम है महादेव। यदि कोई साधक महादेव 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 करता हुआ नाम जप करता है, यदि किसी व्यक्ति की सेहत अक्सर खराब रहती है, रोग दोष रहता है, तो प्रतिदिन महादेव के नाम का जाप करे और शंकर जी को जलाभिषेक करे। इसके बाद पंद्रह मिनट बैठ करके महादेव के मंत्र का जाप करे तो उसकी सेहत में सुधार आ जाएगा। विश्वंभर, भगवान का एक नाम है विश्वंभर। विश्वंभर, इस नाम की ऐसी महिमा है, कहते हैं इसका नियमित रूप से जाप करने से यदि कोई मनुष्य परेशान है, बेरोजगार है, नौकरी इत्यादि की समस्या है, उसका धंधा पानी बिजनेस नहीं चल रहा है, तो यह नाम में बहुत ताकत है, ये व्यक्ति के आर्थिक कष्ट को हरण करने में बहुत लाभकारी है। इसके बाद भगवान का एक नाम बहुत ज्यादा आप लोग सुने होंगे, आशुतोष। आशुतोष का मतलब होता अतिशीघ्र प्रसन्न होने वाला। यदि आप अपनी पत्नी के बीच या परिवार में अनबन रहती है, पति पत्नी का अनबन रहता है, तो उस व्यक्ति को मन ही मन भोलेनाथ के आशुतोष मंत्र का नाम जप करना चाहिए। सुबह उठने से लेकर के रात्रि सोने तक आशुतोष का नाम जप करने से दाम्पत्य जीवन में खुशियां आती है और आपकी पार्टनर का व्यवहार आपके प्रति मधुर हो जाता है। इसके बाद भगवान का एक नाम है रुद्र। रुद्र धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यदि आपके बच्चे का व्यवहार उग्र है तो आप उसे ठीक करना चाहते हैं तो दोपहर के समय भगवान शिव के रुद्र नाम मंत्र का नाम का जाप करें, पंद्रह मिनट करे और बाद में ग्यारह बार अपने बच्चे का नाम अवश्य। इसके बाद आपके बच्चे के सेहत में बदलाव आएगा, उसका जो उग्र रूप है, उग्रता है, वो समाप्त होगी, गुस्सा समाप्त हो जाएगा। नटराज, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यदि आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी करना चाह रहे हैं, आप राजनीति क्षेत्र में उतरना चाह रहे हैं, तो भोलेनाथ के नटराज नाम का प्रयोग कीजिए। और साथ में जो व्यक्ति कोई भी शासन में या प्रशासन में या नेतागिरी में जाना चाहता तो उससे नटराज भगवान की मूर्ति रखना चाहिए। प्रतिदिन नटराज नाम का एक सौ आठ बार जाप करने से मान सम्मान और यश की प्राप्ति होती है। और अंत में भगवान का नाम महेश। यदि कोई व्यक्ति अपने जीवन में नियमित रूप से तरक्की पाना चाहता है तो नियमित रूप से भगवान महेश का नाम जाप करना चाहिए। इससे आपका व्यापार चल निकलेगा, आपका मन बन जाएगा और आपके जीवन के सारे कष्टों का शमन करने लगेंगे। तो भगवान शिव के जो उपासक है, इन मंत्रों, इन नाम के जो हमने नाम बताया है, इन नाम का जाप कर सकते हो। कई लोगों का प्रश्न था, हमें विश्वास है ये उन लोगों के लिए लाभप्रद होगी जो लोग भगवान शिव के परम उपासक हैं। अगर ये चर्चा आपको अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट करके अवश्य बताइएगा। साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। अपना प्यार और दुलार इसी प्रकार से बनाए रखें। और यदि कुछ आप लोग को संशय होता तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, हम अवश्य उत्तर देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।